हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जो रिलेटेड होंगे हमारे चैप्टर वन से, यानी matter in our surrounding, class ninth science से। और ये सभी आपके एनसीईआरटी बुक के जो अंदर पेजेज होते हैं उनमें क्वेश्चन होते हैं उन पे हैं। तो आप पेज नंबर थ्री के क्वेश्चन अभी डिस्कस हो गए यहाँ पे, आप उनको एक बार चेक करेंगे। Which of the following are matters, आपको कुछ एग्जांपल्स दिए गए हैं, कुछ आइडिया दिया गया है कि ये क्वांटिटीज़ हैं और आपने यहाँ पर इनको चेक करना है कि किस तरह के मैटर्स हैं, ये मैटर है भी या नहीं। तो जितने भी एग्जाम्पल दिए गए हैं सभी हमारे आसपास की चीज़ें हैं, जैसे chair, air, love, smell, hate, almond, thought, cold, cold drink, smell of perfume. तो हर वो चीज़ जो जगह घेरती है, anything that occupy space and has mass is called as matter. Matter can exist in three physical state. और मैटर तीन तरह की अलग अलग स्टेट में पाया जा सकता है, solid, liquid and gaseous form. इनमें से आप बड़ी आसानी से बता सकते हो कि chair and almonds all are in solid states. Cold drink या फिर आ, सिर्फ कोल्ड ड्रिंक यहाँ पर लिक्विड स्टेट में है। ऐसे ही अगर आप इनको ध्यान से देखेंगे तो एयर और smell of perfume are gaseous state of matter. यहाँ पर हमने अलग अलग तरीके से इनको डिफाइन कर दिया कि ये मैटर कौन से होंगे इनमें से। अब जो आपने स्टेट दी हैं उनमें जो जो मैटर आए हैं सिर्फ वही मैटर हैं, बाकी सिर्फ सेंसेस हैं अलग अलग तरह की। यहाँ पर ध्यान देने की बात है, sense of smell is not a matter. जो सेंस होगी यानी सूंघने की क्षमता होती है वो मैटर नहीं होगी, बल्कि मैटर क्या होगा, वो गैसियस स्टेट, वो जिसकी वजह से हमें स्मेल आ रही है कोई भी, ठीक है, इसलिए हमने इसको मैटर कहा है। तो इसको ध्यान में रखेंगे कि पूछा क्या गया है आपसे, उसके बेस पे ही आप बताओगे आंसर क्या होगा। Question number two, give reason for the following observation. यहाँ पर एक ऑब्जर्वेशन ली गई है और उसको आपने एक्सप्लेन करना है क्यों ऐसा क्यों हुआ। The smell of hot sizzling food reaches your several metre away. यहाँ पर ये कहता है कि गर्म अगर फूड है कोई तो हमारे तक बहुत दूर से उसकी स्मेल जो है पहुँच जाती है। But to go to the smell from cold food you have to go close. लेकिन अगर आपके सामने कोल्ड रखा हुआ है, कोई भी ठंडा खाना रखा हुआ है, तो उसकी स्मेल लेने के लिए आपको उसके पास जाना पड़ता है। तो बहुत सिंपल आंसर है। यहाँ पर एक प्रोसेस काम करती है जिसको डिफ्यूजन कहा जाता है, यानी इंटरमिक्सिंग ऑफ पार्टिकल।
हमारे और फूड के बीच में जो एयर प्रेजेंट है उसमें अगर वो स्मेल इंटरमिक्स हो जाए, यानी उसके पार्टिकल इंटरमिक्स हो जाए, तो हम तक बड़ी आसानी से पहुँच सकते हैं। अब दोनों कंडीशन को ध्यान से देखें, एक, आ, एक में टेम्परेचर ज़्यादा है फूड का, यानी वहाँ पर पार्टिकल की एनर्जी भी ज़्यादा है, तो बड़ी आसानी से क्या हो सकते हैं, डिफ्यूज हो सकते हैं एयर के साथ और हमारी नोज तक वो पहुँच सकते हैं। That is why जो गर्म खाना होता है उसकी स्मेल हम दूर से ले सकते हैं, लेकिन जो ठंडा खाना होता है उसके पार्टिकल के पास इतनी एनर्जी नहीं होती, इसलिए वो हमारी नोज तक नहीं पहुँच पाता, या कह सकते हैं हम डिफ्यूजन उस केस में कम होता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, the diver is able to cut through water in a swimming pool, which property of matter does this observation show. एक डाइवर है यानी तैराक है, वो पानी को चीरते हुए आगे की तरफ जा रहा है, या फिर कह सकते हैं उसके थ्रू पास हो रहा है, वो अपने हाथ और पैरों से वो उसके क्रॉस हो रहा है। तो यहाँ पर आंसर लिखेंगे तीसरे पॉइंट का, the ability of a driver diver to cut through water in a swimming pool show that matter is made up of particles. अगर इनके बीच में से वो पास हो रहा है तो हम कहेंगे कि वो मैटर पार्टिकल्स का बना हुआ है जो एक दूसरे से दूर भी हो सकते हैं जब वो हाथ मारता हुआ आगे चल रहा है। फोर्थ पॉइंट यहाँ पर है, फोर्थ क्वेश्चन है, what are the characteristic of matter या फिर पार्टिकल ऑफ मैटर। यहाँ पर आप आंसर देंगे बिल्कुल सिंपल, हमसे पूछा गया है कि उन कणों की विशेषताएँ बताएँ जिनसे कोई भी मैटर बना हुआ है। तो बहुत सिंपल है, matter is made up, matter have space between them. जो पार्टिकल होते हैं मैटर के, उनके बीच में बहुत सारा स्पेस प्रेजेंट होता है। अगला पॉइंट है, particles of matter are continuously moving. Particle के जो, अ, पार्टिकल है मैटर के, वो लगातार मूव करते रहते हैं एक जगह से दूसरी जगह। अगला पॉइंट है, particles of matter attract each other. जो पार्टिकल यहाँ पर मैटर के होंगे वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। ये तीन प्रॉपर्टी हैं जो हमने, अ, रिवाइज कर ली एक तरह से, हमने चैप्टर में भी इनको पढ़ा था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, the mass per unit volume of substance is called density. यानी नंबर ऑफ पार्टिकल और उनका मास डिवाइड कर दें अगर वॉल्यूम से तो वो डेंसिटी बन जाता है। हमें कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं, उनको अरेंज करना है। जैसे एयर है, एग्जॉस्ट फ्रॉम चिमनी है, हनी, Water, chalk, cotton and iron. ये सभी के सभी अलग-अलग तरह के हैं, लिक्विड स्टेट में भी हैं, गैसियस स्टेट में भी हैं। तो हमें यहाँ पर अरेंज करना है उनकी डेंसिटी के अकॉर्डिंग। तो हमें पता है सबसे ज़्यादा पार्टिकल सॉलिड स्टेट में होते हैं, तो सॉलिड जो भी होगा वो लास्ट में आएंगे, और जो लिक्विड होंगे वो मिड में आएंगे, और जो गैसेस फॉर्म होगी वो कहाँ पर आएंगी, फर्स्ट स्टेज पे आएंगी। क्योंकि हमें क्या करना है, बढ़ते हुए क्रम में इनको लिखना है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में। तो सबसे पहले एयर आ जाती है, उसके बाद एग्जॉस्ट फ्रॉम चिमनी यानी धुआं आ जाता है, क्योंकि धुएं में पार्टिकल मिल जाते हैं। कौन से पार्टिकल? जो उस वुड के होंगे या फिर कोयले के होंगे, मतलब एयर से ज़्यादा ही होंगे पार्टिकल। उसके बाद कॉटन, फिर वाटर, उसके बाद हनी, फिर चाल्क, फिर आयरन, ये सभी के सभी इंक्रीजिंग ऑर्डर में आ जाते हैं। उसके बाद हमें बताना है एक टेबल की फॉर्म में कि डिफरेंस क्या-क्या होंगे solid, liquid and gaseous state में। बहुत आसान है, सॉलिड के केस में डेफिनेट शेप होती है और वॉल्यूम होता है। लिक्विड में डेफिनेट शेप नहीं होती और ये वॉल्यूम भी उसी का कंटेन करती हैं जिसमें ऑब्जेक्ट को रखा जाता है। फॉर एग्जांपल, हमने किसी ग्लास में अगर वाटर को रख दिया है, लिक्विड को रख दिया है, तो वही शेप हो जाएगी इसकी और वही वॉल्यूम हो जाएगा जो ग्लास का होगा, मतलब डेफिनेट नहीं होते। गैसियस फॉर्म भी कुछ ऐसा ही काम करती है, इनमें कुछ भी डेफिनेट नहीं होता। सॉलिड स्टेट इनकम्प्रेसिबल होते हैं। इनकम्प्रेसिबल का मतलब होता है हम किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर कोई फोर्स लगाएं और उससे उसकी शेप में चेंज आ जाए, ये इनकम्प्रेसिबल का जो है एग्जाम्पल है। लिक्विड स्टेट जो होते हैं कंप्रेसिबल हो सकते हैं कुछ अमाउंट के लिए, लेकिन गैसियस स्टेट हाईली कंप्रेसिबल होते हैं, यानी बहुत ज़्यादा कंप्रेशन को किया जा सकता है। अगर सॉलिड स्टेट की बात की जाए तो इनके पार्टिकल के बीच में बहुत कम स्पेस होता है। लिक्विड के केस में जो स्पेस है वो बढ़ता रहता है धीरे धीरे, और गैसियस स्टेट में ये स्पेस बहुत ज़्यादा हो जाता है। फोर्थ पॉइंट में हम बात करेंगे जो पार्टिकल्स होते हैं सॉलिड के, वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं बहुत स्ट्रांगली। लिक्विड के केस में ये जो अट्रैक्शन है ये कम हो जाती है, और क्योंकि पार्टिकल एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, और गैसियस फॉर्म में अगर हम बात करें तो ये और भी कम हो जाते हैं। फिफ्थ पॉइंट है particles of solid can not move freely. अब सॉलिड है, सभी पार्टिकल एक दूसरे से जुड़े हुए हैं तो एक दूसरे से दूर नहीं जा सकते, यानी वो फ्रीली मूव नहीं कर सकते। लेकिन गैसियस जो और लिक्विड जो स्टेट होती हैं उनमें पार्टिकल जो है मूव कर सकते हैं।
लिक्विड में ये एक पैटर्न में मूव कर सकते हैं, लेकिन गैसियस फॉर्म में ये रैंडमली कहीं भी किधर भी मूव कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है इसी सीरीज में, comment upon the following properties. ये कुछ प्रॉपर्टीज दी गई है, इनको आपने बताना है। यहाँ पर जैसे देख सकते हैं आप, पहली प्रॉपर्टी है रिजिडिटी। रिजिडिटी का मतलब होता है कोई भी कितना दृढ़ है। आप कह सकते हैं, मान लीजिए आपने एक हथौड़े से किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर हिट किया और वो उस हिट को जो है इग्नोर कर दे, उसके ऊपर कोई असर ही ना उसका, तो हम कह सकते हैं कि वो रिजिड है। Rigidity can be express as the tendency of matter to resist a change in shape. यानी अगर कोई ऑब्जेक्ट अपनी शेप में चेंज नहीं होने दे रहा है तो हम कहेंगे उसे रिजिड है वो। कंप्रेसिबल, कंप्रेसिबल का मतलब क्या होता है? कोई ऐसा ऑब्जेक्ट जो अपनी शेप में चेंज होने दे, यानी एक दूसरे के अपोजिट होगी दोनों प्रॉपर्टी। फ्लूइडिटी का मतलब होता है कोई ऑब्जेक्ट में जो पार्टिकल हैं या फिर वो खुद ऑब्जेक्ट हैं वो फ्लो यानी तैरने की कैपेबिलिटी रखता है, तो उसे हम फ्लूइडिटी कहेंगे। By filling a gas container, इस, इस टर्म का क्या मतलब है? यहाँ पर कहा गया है कि एक गैस कंटेनर को फिल किया गया है, यानी उसमें हमने पार्टिकल को फिल कर दिया है, चाहे वो लिक्विड स्टेट हो चाहे गैसीय स्टेट हो, और उनके पार्टिकल्स ने वही शेप अपनी बना ली है जो कंटेनर की शेप थी। शेप का मतलब होता है डेफिनेट बाउंड्रीज। और काइनेटिक एनर्जी क्या होती है? Energy possessed by a particle due to its motion. अपने मोशन की वजह से जो एनर्जी होती है किसी भी ऑब्जेक्ट में, तो हम कहेंगे वो उसकी काइनेटिक एनर्जी आएगी। उसके बाद डेंसिटी। डेंसिटी होता है मास पर यूनिट वॉल्यूम। यहाँ पर एक सिंपल एग्जांपल से समझाता हूँ आपको मैं। आपके पास इक्वल डायमेंशन का अलग-अलग तरह के दो बॉक्स हैं, यानी डायमेंशन सेम है, बॉक्सेस सेम है, एक जैसे हैं, शेप साइज उनके, वॉल्यूम सेम है दोनों के, लेकिन एक में आपने हंड्रेड जो है बॉल्स रख दी है और दूसरे बॉक्स में आपने ओनली फिफ्टी बॉल्स रख दी हैं। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं एक बॉक्स में हंड्रेड बॉल्स हैं और वॉल्यूम उनका क्या है, फिक्स है। तो यहाँ पर जो डेंसिटी की रेशियो आएगी यानी mass per unit volume, mass of total balls यानी हंड्रेड बॉल्स का मास डिवाइड बाय वॉल्यूम, क्योंकि वॉल्यूम सेम है तो दोनों में से हंड्रेड बॉल वाला जो रिजल्ट होगा उसमें टर्म जो है ज़्यादा आएगी, यानी डेंसिटी की वैल्यू ज़्यादा होगी, मास पर यूनिट वॉल्यूम की वैल्यू उसके इसमें ज़्यादा होगी। तो हम बड़ी आसानी से कह सकते हैं कि वहाँ पर डेंसिटी आएगी। ओके, तो आज के लिए इतना ही, बाकी हम कल करेंगे। All the best.